फ्रेंड्स, जैसे आप अपना pregnancy टाइम में बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं कि बच्चे को कुछ नुकसान ना हो जाए, हमें कोई नुकसान ना हो जाए, ऐसे ही आपकी डिलीवरी होने के बाद भी आपको कुछ चीज़ें ज़रूर ध्यान में रखने की ज़रूरत है ताकि आपकी रिकवरी अच्छे से हो, बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क अच्छा मिले और आपको किसी तरह का बैक पेन या फिर पेट में दर्द, ये सारी प्रॉब्लम ना हो। तो डिलीवरी के बाद आपको कुछ चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखने की ज़रूरत है। वो चीज़ें क्या हैं वो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। एक और चीज़ बोलना चाहूँगी कि डिलीवरी के बाद मदर और बेबी की केयर कैसे करनी है, कौन-कौन से प्रोडक्ट बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं, उन सब के लिए हमारा एक अलग चैनल है माई Baby Care, आप हमें वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, अपने टांकों की देखभाल आपको अच्छे से करनी चाहिए, चाहे आपकी डिलीवरी नॉर्मल हुई हो या सिजेरियन हुई हो। अब देखिए, normal delivery में भी टाँके आते ही हैं, तो normal delivery में आपको क्या करना है कि मान लीजिए जब आप वॉशरूम जाते हैं तो वॉशरूम जाते वक्त आपको जो है अपने जो प्राइवेट पार्ट है जहाँ पे स्टिचेस वगैरह लगे हुए हैं, वहाँ जो है गुनगुने पानी में थोड़ा सा बीटाडीन डालकर उस एरिया को अच्छे से क्लीन करना चाहिए और उसके बाद उस एरिया को आपको सुखा लेना है अच्छे से, गीला नहीं रहने देना है। आप किसी टिश्यू की मदद से ऐसा कर सकते हैं और आपके डॉक्टर भी जो आपको ऑइंटमेंट देते हैं, दवाई लगाने के लिए देते हैं टाँकों पे, वो आपको लगानी है, इससे आपके टाँके जो हैं जल्दी सही होंगे। और अगर सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो उसमें देखिए डॉक्टर आपको एक टेप लगा देते हैं ताकि पानी ना जाए उस पर, और स्टार्टिंग के दो तीन दिन आपको नहाने के लिए मना किया जाता है, वो वाटरप्रूफ टेप होती है, पर उसके बाद से आप नहा सकते हैं। ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा पानी उस एरिया पर ना लगे और लग भी जाए तो उसको अच्छे से सुखा लीजिए। डॉक्टर ने जो भी मेडिसिन लगाने के लिए दी है वो आपको टाइम से लगानी ही है। और टाँके खुले नहीं तो इसके लिए ध्यान रखें कि आपको बहुत ज़्यादा कोई भारी काम नहीं करना है, आपको बहुत तेज़ खांसना या छींकना नहीं है। और डॉक्टर आपको जो है सात आठ दिन बाद जो है मिलने के लिए बुलाते हैं, स्टिचेस वगैरह खोलने के लिए, उनको देखने के लिए कि वो ठीक से हील हो रहे हैं या नहीं, तो आपको डॉक्टर से भी मिलना है। टाँकों को सपोर्ट देने के लिए जो है मैटरनिटी बेल्ट आती हैं वो आपको लगानी चाहिए, इससे आपके टाँकों को भी सपोर्ट मिलता है और आपकी बैक को भी सपोर्ट मिलता है, तो जो कमर दर्द वगैरह वाली प्रॉब्लम है वो भी आपको नहीं होती है। अगर आपको टाँकों में किसी तरह का पस लगता है, इन्फेक्शन लगता है, रेडनेस लगती है, तो आपको बिना किसी देरी के डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। घर पर कुछ भी मत लगाइए। नंबर टू, बच्चों को दूध पिलाते वक्त, फीड कराते वक्त आपको जो है एक फीडिंग पिलो का इस्तेमाल करना है। या तो आप खरीद सकते हैं फीडिंग पिलो या फिर घर में ही कोई हल्का जो पिलो होता है उसको अपनी गोदी में रखिए, उस पर बच्चों को लटाने के बाद आपको जो है फीड कराना है, दूध पिलाना है। बच्चे को दूध पिलाने के लिए बहुत ज़्यादा आपको झुकना नहीं है, वरना क्या होगा, आपका पोस्चर बिगड़ता है और ये प्रॉब्लम जो है आगे जाके आपको कमर दर्द का कारण बन सकती है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नंबर थ्री, आपको डिलीवरी के बाद कम से कम चालीस दिन तक जो है ल्यूकवार्म वाटर यानी गुनगुना पानी पीना चाहिए। अजवाइन का पानी पिए तो बहुत ही अच्छा है। अजवाइन का पानी बनाने के लिए आपको पानी में एक से डेढ़ चम्मच या दो चम्मच अजवाइन डालना है। जितना भी पानी आप बना रहे हैं वो पानी जब आधा हो जाए उसके बाद गैस बंद कर लीजिए और गुनगुना पानी होने पर आपको पीना है। आप एक थर्मस में इस पानी को भर के रख सकते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके इस पानी को आपको पीते रहना है।
अगर अजवाइन का पानी पूरे दिन नहीं पी पाते हैं तो गुनगुना पानी ही पीजिए, ठंडा पानी आपको नहीं पीना चाहिए। अजवाइन का पानी पीने से आपको ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई अच्छी होगी, आपके पेट की चर्बी, आपका जो एक्सेस बॉडी फैट है वो कम होगा और आपकी रिकवरी भी जल्दी से जल्दी होगी। नेक्स्ट देखिए, आपको ब्रेस्ट पंप ले लेना चाहिए। ब्रेस्ट पंप के बहुत से फ़ायदे हैं। कभी कभी स्टार्टिंग में ऐसा होता है ना कि बच्चे ठीक से दूध नहीं पी पा रहा होता है, हमें मिल्क बन रहा है पर बच्चा नहीं पी पा रहा है, तो ऐसे केसेस में आप क्या कर सकते हैं, ब्रेस्ट पंप से वो जो दूध है उसको निकाल कर आप बॉटल के थ्रू या फिर वो जो फीडर आता है ना बच्चों के छोटे से, उसके थ्रू जो है बच्चे को पिला सकते हैं। बच्चों को फॉर्मूला मिल्क ना पिलाकर आपका ब्रेस्ट मिल्क मिल जाएगा, तो इसके बहुत फ़ायदे हैं बच्चों के। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि बच्चे स्टार्टिंग में कम दूध पीते हैं और आपको अच्छी ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई हो रही है, तो अगर आप दूध नहीं पिला पाते हैं तो आपके ब्रेस्ट में जो है गांठें बन जाती हैं, आपको दर्द होता है, तो ऐसे में आप जो है ब्रेस्ट पंप से वो मिल्क को एक्सप्रेस करके निकाल कर बच्चे को पिला सकते हैं और, और आपको भी जो है ब्रेस्ट में ज़्यादा पेन नहीं होगा। अगर आपको ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन रहता है ना, तो इस टाइम पर आप ब्रेस्ट की सिकाई कर सकते हैं। थोड़ा गर्म पानी से, कपड़े से आप उसको ब्रेस्ट की सिकाई कीजिए तो आपको बहुत आराम मिलेगा। अब बात करें कि आप क्या-क्या चीज़ें खा सकते हैं, तो आपको जो है कोशिश करनी है ऐसी चीज़ें खाइए जो स्टार्टिंग में तो हल्की हों, ताकि आपकी बॉडी जो है अच्छे से वो डाइजेस्ट कर पाए। बहुत ज़्यादा भारी एकदम से आपको नहीं खाना चाहिए, जैसे कि रोटी वगैरह अभी आप अवॉइड करें। स्टार्टिंग में दलिया हो गया, खिचड़ी हो गया, आप पपीता खा सकते हैं, चीकू खा सकते हैं, आप दूध पी सकते हैं। आप 10 दिन बाद से ड्राई फ्रूट्स, घी वगैरह खाना भी स्टार्ट कर सकते हैं, आप दाल खा सकते हैं। रोटी अगर आपको खानी भी है, खाने का मन कर रहा है, तो रोटी को सब्ज़ी या दाल में भिगोकर उसके बाद खाइए ताकि वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। तो ये सारी चीज़ें आपको खानी चाहिए, इससे आपका ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई भी अच्छा होगा। अपने खाने में हींग का इस्तेमाल कीजिए और ऐसी कोई सब्जी मत खाइए जिससे कि आपको गैस बनती हो। नेक्स्ट देखिए, आपको रेस्ट लेने की बहुत ज़रूरत है, चाहे normal delivery हो या सिजेरियन डिलीवरी हो। अगर आप अभी ठीक से रेस्ट नहीं लेंगे तो आगे जाकर आपकी बॉडी को प्रॉब्लम कर सकती हैं चीज़ें, आपको बैक पेन, पेट में दर्द या कमज़ोरी रह जाएगी। तो आपको इस टाइम पर अच्छा खाना है और रेस्ट भी अच्छे से लेना है। ये रेस्ट जो है आप पे लॉन्ग टाइम में जो है बहुत फ़ायदा देने वाला है आपको। ऐसा मत कीजिए कि जोश जोश में आपने सोचा कि 10 दिन हुए हैं और अभी से फिर काम करना शुरू कर लिया या मैं सब कुछ कर सकती हूँ, ऐसा नहीं करना है। ये टाइम है आपके रेस्ट करने का। अगर आप ठीक से रेस्ट करेंगे ना, आपकी बॉडी भी अच्छे से हील होगी और आपको ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई भी अच्छे से बनेगी। कई लोग जो है रेस्ट नहीं कर पाते हैं, फिर उनको जो है ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई नहीं बनता और बच्चे को फिर वो फॉर्मूला मिल्क पिलाते हैं। देखिए, बच्चों के लिए बेस्ट होता है ब्रेस्ट मिल्क, माँ का दूध, उससे अच्छा कुछ भी नहीं है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिसमें से माँ को दूध नहीं बन पाता है, तब फॉर्मूला मिल्क जो है एक दूसरा ऑप्शन है। पर आपको कोशिश करनी है कि आप अच्छे से रेस्ट करें, अच्छे से खाएँ, अच्छे से पानी पिएँ, ताकि आपकी सारी चीज़ें जो हैं अच्छे से हों। आस्क फॉर हेल्प। आपको ये ध्यान रखना है कि डिलीवरी के बाद आपको मदद के लिए किसी को बोलना ज़रूर है। हर काम आपको खुद से करने की ज़रूरत नहीं है। इस टाइम पे बिल्कुल नहीं शर्माना है।
आपको अपने बच्चे के लिए मदद चाहिए होगी, आपको अपने लिए मदद चाहिए होगी, क्योंकि डिलीवरी के बाद आप खुद सारे काम नहीं कर सकते, खुद आप हर चीज़ नहीं कर सकते हैं, खाना ज़्यादा नहीं बना सकते हैं। तो अपने घर में जो भी आप जिस पे ट्रस्ट करते हैं या फिर जिस पे आपको विश्वास है कि वो काम सारे अच्छे से कर सकते हैं, बच्चे को मैनेज कर पाएंगे आपके साथ, कम से कम स्टार्टिंग के एक महीना तो किसी की मदद ज़रूर लें, क्योंकि एक महीना लगता ही है आपको ये चीज़ें समझने में कि बच्चे को कैसे मैनेज करना है, आपको कैसे ब्रेस्ट फीड कराना है, आपको क्या-क्या खाना चाहिए, क्या-क्या केयर की ज़रूरत है। तो किसी बड़े की हेल्प ज़रूर लें। फ्रेंड्स, एक चीज़ और है कि आपको जो है अपनी मसाज भी करानी चाहिए। डिलीवरी होने के 20 दिन बाद से आप अपनी मसाज करा सकते हैं। मसाज उन्हीं से कराइए जिनको मसाज करने का मतलब एक्सपीरियंस हो। ऐसे लोग होते हैं जो मसाज करते हैं, उनसे अपनी मसाज कराइए। और मसाज कराने से होता क्या है, आपकी बॉडी रिलैक्स होती है, आपकी बॉडी में अच्छे से हार्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं, आपका अच्छा ब्लड फ्लो होता है आपकी बॉडी में। तो ये सारी चीज़ें आपको मेंटली भी शांत रखती हैं और आपके शरीर को अच्छे से हील होने में मदद मिलती है, बॉडी स्ट्रांग होती है। इस टाइम की जो वीकनेस है ना वो लंबे टाइम तक रह जाती है अगर आप ये सारी चीज़ें नहीं करते हैं तो। सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो ध्यान रखिए कि पेट पर आपको बहुत ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, बैक पर भी बहुत ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, हल्के हल्के हाथों से करिए। बाकी बॉडी पार्ट्स में हाथों पैरों में आप अच्छे से मसाज करा सकते हैं, बालों की भी अच्छे से मसाज कराइए। इस टाइम पर जब बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा रहे होते हैं तो आपके जो निप्पल होते हैं ना उसमें क्रैक आ जाता है और उसमें बहुत पेन रहने लग जाता है बच्चे को जब फीड कराते हैं। तो ऐसे केसेस में आप जो है निप्पल्स पर या तो कोकोनट ऑयल लगा सकते हैं, नारियल तेल, या फिर जो निप्पल क्रीम्स आती हैं मार्केट में उनको आप यूज़ कर सकते हैं। उनको आप लगाइए और जब बच्चे को फीड कराना हो तो अच्छे से किसी क-, कपड़े से जो है साफ़ करने के बाद बच्चे को आप फीड कराइए। निप्पल क्रीम्स कौन-कौन सी होती हैं या फिर डिलीवरी से रिलेटेड जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं उन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर इनको चेक कर सकते हैं। और लास्ट में फ्रेंड्स ये बोलना चाहूँगी कि जी जो टाइम होता है ना डिलीवरी के बाद का, इसमें कई बार जो पीरियड्स हैं वो आने में कुछ टाइम लग सकता है। किसी को पाँच महीने बाद पीरियड्स आ जाते हैं, किसी को एक साल तक लग जाता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये टाइम है, इसमें आप प्रेग्नेंट भी हो सकते हैं, तो इसीलिए प्रिकॉशंस लेकर चलें, क्योंकि एकदम से डिलीवरी के एकदम चार पाँच महीने बाद अगर आप प्रेग्नेंट हो गए तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, आपको भी रिकवरी के लिए थोड़ा टाइम चाहिए। तो इसीलिए प्रिकॉशंस ज़रूर यूज़ करें। तो फ्रेंड्स इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान में रखें अगर आपकी डिलीवरी जल्दी ही होने वाली है। और ये सारी चीज़ें अगर आप करते हैं ना तो डिलीवरी के बाद भी आपका टाइम बहुत ही अच्छे से रहेगा, अपने बच्चे के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड कर पाएंगे और आप हेल्दी भी रहेंगे। आपका हेल्दी रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.